नमस्कार दोस्तों, मैं shubham और आज बात करते हैं कुछ ऐसे टॉप क्वेश्चंस के बारे में जो कि IT career में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल करने वाले हैं। आप अगर वो चाहे server के लिए जा रहे हो, desktop support के लिए जा रहे हो, networking के लिए जा रहे हो, तो ये एक बेसिक क्वेश्चंस हैं जो जो कि आपको इंटरव्यू में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। तो जानते हैं वन बाय वन कौन कौन से ये क्वेश्चंस हैं। What is the operating system, shortcut में OS भी बोलते हैं। An operating system is a computer software that manage computer hardware and software. It act as a intermediate between user and hardware. तो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, ये परफॉर्म करता है एक यूज़र के बीच में एक hardware के। जैसे अगर हम लोग जो ऑपरेट करते हैं तो बेसिकली जो क्या कमांड उसको दी है तो वो हो गया एक यूज़र, एंड जो ऑपरेटिंग सिस्टम जाके कमांड हार्ड डिस्क को या रैम को या मदरबोर्ड को जो कमांड देता है तो ये एक इंटरमीडिएट की तरीके काम करता है। That is the operating system. Types of operating system, client operating system and server operating system. तो बेसिकली जो दोस्तों क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम होता है जो हम लोग नॉर्मल यूज़ करते हैं अपने डेस्कटॉप पे या एक वर्क एनवायरनमेंट पे, जो डेस्क पे कंप्यूटर्स लगे होते हैं वो वहाँ पे यूज़ करते हैं, तो वो एक होता है क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम। एंड जो सेकंड होता है server ऑपरेटिंग सिस्टम, तो ये बेसिकली server में यूज़ करते हैं और 2008 2016 जो सर्वर्स यूज़ होते हैं, तो इस पे जो ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ होते हैं तो वो एक तरीके से एक्टिव डायरेक्टरी पे भी काम करते हैं वो सर्वर्स। तो बेसिकली होता क्या कि अगर कोई आईपी पुश करना, कोई सॉफ्टवेयर पुश करना, तो हम लोग वो server server ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज़ करके हम क्लाइंट मशीन पे वो आईपी एड्रेस या कोई सॉफ्टवेयर पुश करना तो हम वहाँ से वो पुश कर सकते हैं। तो दोस्तों what is the migration? Migration is a process using one operating system to move in the different operating system. Migration means अगर आपकी कंपनी में या आपके ऑर्गेनाइजेशन में windows 8 पे काम हो रहा है और फिर वो मूव हो रहे हैं windows 10 में, तो that is called the migration. What is the use of WinRAR utility? आपने जिप का नाम तो सुना होगा, that dot zip file dot R A R file. WinRAR is a file which is use to archiver and compressor the Windows files. Basically जो windows फाइल्स होती हैं कई सारी जो लाइक हैवी साइज में होती हैं, तो उनको जिप फॉर्मेट में बना के तो शॉर्ट हो जाती हैं, तो इसके लिए WinRAR application आप कह सकते हो यूज़ करते हैं, जिसको हम WinRAR के नाम से जानते हैं। What is device manager? Device manager is a control panel in, in the Windows operating system. It's allow users to view and control the hardware attached to the computer. What is the latest version of Internet Explorer?
11 लेटेस्ट वर्जन है और बाकी वर्जन चेंज होते रहते हैं। अगर आप video काफ़ी दिन बाद देख रहे हो तो चेंज होते रहते हैं। बेसिकली ये 11 12 भी आने वाला है, लॉन्च भी हो गया I think, I am not sure, but 11 तक मैं श्योर हूँ। और आगे आप गूगल कर सकते हो इसके लिए, क्योंकि ये वर्जन्स वाले जो क्वेश्चन होते हैं ये चेंज होते रहते हैं एज़ पर द ईयर। तो बस यार दोस्तों आज के video में इतना ही था। जो बेसिक क्वेश्चन थे अभी अभी वो मैं क्लियर करवा रहा हूँ, धीरे धीरे उसको एडवांस लेवल पे ये कोर्स जाएगा। और मैं तो यही कहूँगा आपको इतने बड़े बड़े इंस्टीट्यूट जाने की ज़रूरत नहीं है, जो जो यहाँ पे हो रहा है वो लगभग लगभग आपको वहीं पे मिलेगा। बट प्रॉब्लम थोड़ी सी ये होती है कि प्रैक्टिकली चीज़ें अभी यहाँ पे पॉसिबल नहीं हो पा रही हैं। एंड दोस्तों वन मोर थिंग, मैं माफ़ी चाहूँगा वीडियोस बहुत ज़्यादा लेट आ रहे हैं। आप लोग मुझे कमेंट कर रहे हो वीडियोस पे तो मैं उसका रिप्लाई भी नहीं दे पा रहा हूँ। एंड जो मुझे इंस्टा पे पिंग कर रहे हैं मैं उनका भी प्रॉपर रिप्लाई नहीं दे पा रहा हूँ, क्योंकि मेरा अभी तक वर्क फ्रॉम होम ही चल रहा है। वर्क फ्रॉम होम में मैं बहुत बहुत और बहुत ज़्यादा बिजी हूँ, मतलब बहुत ज़्यादा आठ आठ दस दस घंटे कॉल होती हैं जूम कॉल पे, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम भी हो रही है और मैं बिजी भी बहुत ज़्यादा हूँ, इस वजह से वीडियोस नहीं आ रहे हैं। जैसे जैसे ही एक बार ये चीज़ें सारी शॉर्टेज होती हैं तो फिर वैसे ही पहले जैसा कॉन्टीन्यूसली रहेगा। तो मेरा नाम है shubham, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like, share and subscribe. Thank you so much for coming here. जय हिंद, जय भारत एंड बी सेफ।